यहां पर 25 दिया हुआ है x square plus का 2 root 3x और यहां पर plus minus का 24 इसमें से multiply केगा तो minus का 24x square एगा तो middle term का पर split करते हैं देखिए किस तरह से हम लोग यहां पर ले लेते हैं x square यहां पर देखिए हम ले माइनस 24x square चाहिए न तो इसे दो टम में करने के लिए एक काम करते हैं हम लोग हम लोग ले लेते हैं पर plus का 4 root 3x और minus का 2 root 3x माइनस 24 यहां सब्टेट होगा तो यह आ जाएगा और multiply होगा तो 8 324x square माइनस का जाएगा यह है न तो दो टोको में common करते हैं x common करेंगा तो x plus का 4 root 3 और यहां minus का हम लोग 2 root 3 common करते हैं तो x बच जाएगा और यहां sin change हो जाएगा और यहां पर आपको लिखना होगा 4 root 3 तभी न इन दोनों में multiply होगा तो दोनों bracket में सेम है तो x plus का 4 root 3 ठीक है और into में हो जाएगा आपके x माइनस का 2 root 3 यह आपको answer हो जाएगा कोई निकत नहीं है समझ गए कोसा नमादे